नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel VIKAS EMITRA EMITRA help and technical support channel में। दोस्तों आपको पता है CHO की भर्ती निकली हुई है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की, जो कि नर्सिंग वाले इसमें भर सकते हैं। और इसकी जो भी प्रक्रिया है वो मैंने आपको पहले ही एक वीडियो बना के दे दी है, जिसके अंदर मैंने इस, इस भर्ती के बारे में सारी डिटेल दे दी है कि कब बारे भरे जाएंगे, कैसे फॉर्म भरे जाएंगे और कौन-कौन इसका फॉर्म भर सकते हैं। तो वो वीडियो भी आप जो है ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, अगर आप अभी तक आपने उसको नहीं देखा है। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो आपको वो वीडियो देख लेना है फॉर्म भरने से पहले। उसके बाद में दोस्तों मैं अब आज आपको बताने जा रहा हूं कि आप जो है CHO का फॉर्म कैसे भरे। जी हाँ दोस्तों, कई सारे कमेंट्स आ रहे थे कि CHO का फॉर्म कैसे भरे, इसका लिंक कहां पर मिलेगा और कैसे हम जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा भी ऑनलाइन आवेदन करने के अंदर भी कई सारी दिक्कतें आ रही थी। तो इस वीडियो के अंदर जो है मैं आपके सारे दिक्कतें, सारे सवालों को हल करने का प्रयास करूंगा। तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर आप वीडियो पूरा देखते हो तो आपको जो है आपके सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। तो चलते हैं अब हम कि फॉर्म को कैसे भरना है। तो सबसे पहले हमें अपने गूगल पे चले जाना है। गूगल पे हमें जाके जो है टाइप करना है अपना राज स्वास्थ्य। जी हाँ दोस्तों, जो राज स्वास्थ्य की साइट है वहीं पे इसका लिंक मिलेगा आपको। तो आपको गूगल पे जो है सिंपली टाइप कर लेना है राज स्वास्थ्य। जैसे ही आप राज स्वास्थ्य टाइप करोगे, ऊपर ही ऊपर जो आएगा उसके ऊपर साइट आएगी, वो क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे क्लिक करना है आपको, ये ध्यान रख लेना। जहाँ पे मेरा अभी माउस कर्सर है, ये यहाँ पे क्या है हिंदी में आ रहा है कोड वर्ड में, तो ये ध्यान रख लेना, इसको क्रॉस करना है। उसके बाद में आप देखिए यहाँ पे जो ऊपर ही ऊपर ये तीन लिंक आ रही है, तो जो ऊपरली ऊपरली वाली लिंक है, जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो इसके अंदर क्या है आपका सिलेबस खुल जाएगा। तो इस वाली जो भर्ती है उसका सिलेबस इसके अंदर खुल जाएगा। यहाँ पे आप जो है इसमें सिलेबस देख सकते हैं। बाकी वापस चलते हैं अब अपन अपनी मेन साइट पे और आपको मैं ले चलता हूँ फॉर्म भरने की लिंक पे। तो फॉर्म भरने की जो लिंक है वो जहाँ पे अपन ने क्लिक गया था उसी के नीचे ये फॉर्म भरने की लिंक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये जो है साइट थोड़ी स्लो चल रही है, बाकी यही इसकी मेन वेबसाइट है फॉर्म भरने की। तो इस साइट पे ही आप जो है फॉर्म भर सकते हैं। इस प्रकार से खुल जाएगी थोड़े से समय में। इसमें पूरी डिटेल दे रखी है आपको भर्ती से संबंधित, शुरू होने की डेट, लास्ट डेट, पद संख्या, फीस वगैरह, एज वगैरह सारी इसमें डिटेल दे रखी है। सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें आप अप्लाई करने के लिए आधार कार्ड के नंबर डालने हैं। दोस्तों ध्यान रख लेना, आधार कार्ड नंबर डालो तो उसमें जो है आपके मोबाइल नंबर जुड़े हुए होना चाहिए, साथ में आपके आधार कार्ड में जो है आपका नाम और पिताजी का नाम वही होना चाहिए जो आपकी मार्कशीट में। अगर नहीं है तो अभी से सही करवा लेना, वरना आपके फॉर्म में गलती हो सकती है। इसके बाद में आपके ओटीपी आएगा, आपको जो भी मोबाइल पे ओटीपी प्राप्त हुआ है वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। तो ये आपके मोबाइल में आ जाएगा जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा हुआ है तो मोबाइल नंबर जुड़ा लेना, वरना आप ये फॉर्म नहीं भर सकोगे। अगर आपने 2019 में फॉर्म भरा हुआ है तो वहाँ पे यस कर देना, नहीं तो यहाँ पे नो कर देना। अगर आप यस करते हो तो आपको जो है उसके ट्रांजेक्शन नंबर मांगेगा, जो कि आप ट्रांजेक्शन नंबर डालोगे तो आपका फॉर्म जो है आगे बढ़ जाएगा और आपको जो है फीस जमा नहीं करानी पड़ेगी। अब आप यहाँ पे अगर नो करते हो, नो करके अप्लाई कर देना अगर आप फ्रेश फॉर्म भर रहे हो तो, ये बात आप अच्छे से ध्यान रख लेना। और जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो साइट जो है थोड़ी स्लो है, बाकी खुल जाएगी धीरे धीरे, आपको जो है पेशेंस रखना है। ये देखिए यहाँ पे नया इंटरफेस आ चुका है, मेन फॉर्म अपना आ चुका है। तो इसके अंदर नाम और फादर्स नेम इसने आधार कार्ड से ऑटोमेटिक ले लिया है, आप इसमें कुछ भी नहीं कर सकते। अब आपको जो है आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है तो वो आपको डेट ऑफ बर्थ इसके अंदर यहाँ पे जो डेट का ऑप्शन आ रहा है, कैलेंडर का निशान आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके आपको जो है डेट ऑफ बर्थ डाल देने हैं। तो जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आपको जैसे साल है तो इस पर जो नीचे नहीं जाना है और यहाँ पे देखिए ऊपर ऊपर लिखा हुआ है तो ऊपर जाना है। ऊपर जाओगे तो यहाँ पे कम से कम साल आता जाएगा। तो जो भी आपका साल है डेट ऑफ बर्थ का वो इसके अंदर आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेता हूँ। ये मैंने डेट ऑफ बर्थ डाल दी है। इसके बाद में यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल देने हैं। मोबाइल नंबर जो आपके आधार कार्ड में लिंक है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद में यहाँ को आपकी ईमेल आईडी डाल देनी है, जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आप डाल देंगे। जैसे ही आप ईमेल आईडी डालोगे इसके नीचे एड्रेस का कॉलम है, तो एड्रेस में जो है आपको क्या करना है, सेम एज परमानेंट करोगे तो नीचे वाला जो एड्रेस है वो वही आ जाएगा जो आपके आधार कार्ड में है। तो अगर आपका आधार कार्ड का और आपका सेम एड्रेस है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, खाली ऊपर की लाइन में एक लाइन लिख देनी है आपके एड्रेस की और कुछ भी नहीं करना। अगर आपका आधार कार्ड में और आपका एड्रेस में अलग है तो आपको वहाँ पे टिक नहीं लगाना है और मैनुअली आपको एड्रेस भरना है, मतलब अपने हिसाब से। तो इसके बाद में आगे चलते हैं। आगे आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। कैटेगरी में ध्यान रख लेना ओबीसी और एमबीसी वाले, यहाँ पे आपको नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर का ध्यान रखना है। लेना है, यहाँ से सावधानी से चूज़ करें। इसके बाद अगर आप एक्स सर्विसमैन है या नहीं है, आउटस्टैंडिंग पर्सन स्पोर्ट है या नहीं है, स्पेशली एबल्ड यानी डिसेबिलिटी है या नहीं, जेंडर आप यहाँ पे भर देना, आपके बच्चे हैं या नहीं है, जो भी डिटेल है वो आप यहाँ पे अपनी भर सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पे जो है अपनी नर्सिंग की डिटेल भरनी है कि आपने जो है नर्सिंग कौन सी कर रखी है, जीएनएम है, बीएससी है या बीएएमएस आयुर्वेद वाला है वो कर रखा है, या फिर कम्युनिटी हेल्थ से आपने बीएससी कर रखी है, तो आपकी जो भी है वो भर देना है। मैं यहाँ पे भर देता हूँ। उसके बाद में आपको आपकी यूनिवर्सिटी या बोर्ड जो भी है वो यहाँ पे भर देना है। तो जैसे नर्सिंग आपने राजस्थान नर्सिंग काउंसिलिंग से की है तो वो इसके अंदर आपको डाल देनी है। इसके बाद में आपकी जो भी टोटल परसेंटेज है पूरी वो परसेंटेज डाल देना है। परसेंटेज यहाँ पे जो है ये पॉइंट में नहीं लेगा।
यहाँ पे जैसे ही आप परसेंटेज डालोगे आपको जो है यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग लिखा हुआ आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो है आपने जो भी ये आपकी डिग्री या डिप्लोमा जो भी है वो जब भी पूरा किया उसका साल यहाँ पर लिखने में आ जाएगा। तो आपके फाइनल की मार्कशीट में ये साल लिखा हुआ आता है। इसके बाद में यहाँ पे क्या आप नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन कर रखा है, यदि कर रखा है तो यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन के नंबर लिख देने हैं। और नीचे जो है आपको यहाँ पे जो है अपने जो भी अपना सर्टिफिकेट है उसकी लास्ट जो डेट है जहाँ तक वो वैलिड है वो वैलिडेशन की आपको डेट डालनी है। इसके अलावा अगर यहाँ पर नो करते हो तो आपको जो यहाँ पे जो है आपने रजिस्ट्रेशन के लिए भेजा हुआ है उसकी रिसिप्ट यहाँ पे डालनी है। अगर नो करते हो तो और रिसिप्ट की डेट डालनी है। अगर आप यस करते हो तो वही आपको मैंने आपको बता दिया है, तो वो जो आपको जो भी है आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट वो यहाँ पे डाल देनी है। वैलिडेशन डेट आपके जो है तो सर्टिफिकेट भी आगे लिखी होती है, अगर आपने बाद में वैलिड कराया तो पीछे सील के रूप में लिखी हुई होती है। बाद में दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे अगर जो नीचे जो है दसवीं बारहवीं की डिटेल मांग रहा है तो यहाँ पे जो सीनियर सेकेंडरी स्कूल लिखा हुआ आ रहा है इसके वाले कॉलम में अपने को जो है सिंपली लिख देना है सीनियर सेकेंडरी। ये अंकों में नहीं लेगा, बारहवीं लिखो तो ये नहीं लेगा। यहाँ पे आपको जो है सीनियर सेकेंडरी लिख देना है। बोर्ड वाले कॉलम में जो है आपको जो भी आपका बोर्ड है जहाँ से भी आपने बारहवीं पास की है वो बोर्ड लिख देना है। जैसे ही आप बोर्ड पे बोर्ड लिख दोगे तो उसके आगे जो है कॉलम आएगा परसेंटेज का, तो जो भी आपकी परसेंटेज है वो आपको इसके अंदर लिख देनी है। जिसे इसके अंदर भी पॉइंट नहीं लेगा तो ये बात का ध्यान रख लेना, पॉइंट से पहले पहले की परसेंटेज आपको लिखनी है। उसके बाद में आपको साल डाल देना है जिस भी साल में आपने बारहवीं पास की है। इसके बाद में दोस्तों सेकेंडरी वाले ऑप्शन में जाके आपको जो है दस दसवीं की लिख देना है, तो यहाँ पे आपको सेकेंडरी लिख देना है। आप यहाँ पे चाहो तो मैट्रिक भी लिख सकते हो, बाकी आप यहाँ पे जो है सेकेंडरी भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे सेकेंडरी लिख के आगे जो है बोर्ड डाल देंगे दसवीं का वही, और परसेंटेज डाल देंगे जो भी परसेंटेज है आपकी दसवीं की, ईयर डाल देंगे जो भी ईयर है वो। इसके बाद में आपको यहाँ पे जो है फ़ोटो और साइन लेने हैं, तो फ़ोटो और साइन जो है आपको 20 से 150 के बी के बीच में स्कैन करके रखने हैं, तो वो फ़ोटो और साइन इसमें डाल देना है जेपीजी फाइल में। तो ध्यान रख लेना साइज़ का 20 से 50 के बी के बीच में होनी चाहिए। इसके बाद में आपको इन दोनों कॉलम पे नो कर देना है और प्रीव्यू बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो ध्यान रख लेना और फॉर्म को अच्छे से एक बार और देख लेना। जैसे ही आप प्रीव्यू बटन पे क्लिक करोगे आपको जो है आगे ये साइट दूसरे पेज पे ले जाएगी। तो एक बात का ध्यान रख लेना, ये साइट थोड़ी धीरे धीरे चलती है, तो थोड़ा आपको यहाँ पे जो है पेशेंस बना के रखना पड़ेगा। जितना आप पेशेंस रखोगे तो उतना ही आपके लिए ठीक रहेगा, ज़्यादा जल्दबाजी करना आपके लिए ठीक नहीं होगा।
क्योंकि जो अगर आपने बाद में मान लो जल्दी के चक्कर में रिफ्रेश कर दिया तो फिर सारा मामला गड़बड़ जाएगा। तो इस प्रकार से जो है ये आपके सामने पेज आ गया है। इसमें जो है आपको जो भी डिटेल दे रखी है उसको आपको अच्छे से चेक कर लेना है। जो भी आपकी डिटेल है, एड्रेस वगैरह और एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो आपको अच्छे से देख लेनी है, कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई है। अगर कोई गलती रह जाती है तो आपको नीचे जो है इसमें ऑप्शन मिल जाएगा एडिट बटन का, उस पर क्लिक करके जो है आप इसको फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सब कुछ सही है तो आपको जो है सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे ये आपको अलग पेज पे ले जाएगा, जिसमें आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर आ जाएंगे। तो ये एप्लीकेशन नंबर आपको जो है लिख लेना है, नोट कर लेना है, ये भूलना मत। और उसके बाद में आपको जो है मेक पेमेंट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मेक बटन पे क्लिक करोगे तो ये आपको जो है पेमेंट की वेबसाइट पे रिडायरेक्ट कर देगा। पेमेंट की वेबसाइट पे जाओगे आप तो वहाँ पे जो है आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, नेट बैंकिंग, एग्रीगेटर और यूपीआई। आपको एग्रीगेटर पे जाना है और यहाँ से बिल डेस्क सेलेक्ट कर लेना है। जैसे बिल डेस्क सेलेक्ट करोगे तो पे नाउ पे क्लिक करोगे, उसके बाद में जो है बिल डेस्क वाला अपने वहाँ पे ले जाएगा आपको पेमेंट की साइट पे। यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड के नीचे जो डेबिट कार्ड लिखा हुआ है उस पर क्लिक करके जो है आपकी डेबिट कार्ड की डिटेल जो भी है वो आपको इसके अंदर भर देनी है। जैसे आपका card number, expiry date, CVV code और जो भी आपका कार्ड पे नाम लिखा हुआ है वो, ये सब सिलेक्ट करने के बाद में आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक करोगे आपके मोबाइल में ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद में इस प्रकार से जो है ये आपको वापस उसी वेबसाइट पे ले जाएगा जहाँ से आप आए थे, यानी कि NHM की साइट पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये लोडिंग हो रहा है और जैसे ही ये लोडिंग होके ख़त्म होगा तो आपके सामने एक पेज आ जाएगा पेमेंट डन सक्सेसफुली और प्रिंट का ऑप्शन आएगा। तो आपको जो है प्रिंट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रिंट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन खुल जाएगा और ये पूरा आपका जो है फॉर्म ऑनलाइन भरा हुआ खुल जाएगा। इसके बाद में ग्रीन वाला जो प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है इस पर आप क्लिक करके जो है फॉर्म का प्रिंट निकाल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मान लो अगर आप पेमेंट कर रहे हो और पेमेंट करने से पहले ही आपकी साइट बंद हो जाए या कहीं और कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आपको क्या करना है कि वापस से दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा। लेकिन अगर मान लो आपका पेमेंट भी सक्सेसफुल हो जाए और उसके बाद में अगर साइट बंद हो जाती है तो आपको क्या करना है, एक घंटे का इंतज़ार करना है। एक घंटे का इंतज़ार करने के बाद में आपको उसी वेबसाइट पे आना है और आपका आधार नंबर से ओटीपी लेना है। और जैसे आप ओटीपी के बाद में अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे ना तो आपको जो है नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा जहाँ पे आपका फॉर्म भरा हुआ आ जाएगा और आप इसे आप रीप्रिंट ऑप्शन से प्रिंट कर लेना। इसके अलावा भी अगर आपको इस फॉर्म को भरने में कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं आपका सॉल्यूशन ज़रूर करूँगा।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद दोस्तों।